अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, आज हम जीके पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आप अपनी बुक देख लीजिए, आपकी बुक क्लास सेवन की जनरल नॉलेज की बुक है, ठीक है। चैप्टर स्टार्ट करने से पहले आपको हम आपका जो पी ए टू का सिलेबस है वो बता देते हैं। तो उससे पहले चैप्टर स्टार्ट करें, उससे पहले आप यहाँ पर कंटेंट पे आ जाइए। तो कंटेंट ओपन कर लिया और यहाँ देखिए हमने ऑलरेडी आपको पिछली बार मार्क कराया है, ठीक है। दो तीन बार आपको हम पी ए टू का सिलेबस बता चुके हैं। आज हम लास्ट बार बता रहे हैं क्योंकि आज हमारा Part 11 जो है लास्ट पार्ट है, उसके बाद हमारा पी ए टू का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स, जैसे कि हमने पिछली बार आपको बताया था कि पी ए टू में आपके टोटल यहाँ पर फोर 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 यानी सिक्सटीन चैप्टर आपके टोटल पी ए टू में आएंगे, जो पी ए टू का आपका टेस्ट होगा उसमें। Part 11, part 8, part 9, part 10, part 11, ये चार पार्ट में हमने डिवाइड किया था, ठीक है। Part 8 जो है हमारा, इसमें चार चैप्टर हैं, ये हम कंप्लीट कर चुके हैं। Part 9 में जो चार चैप्टर हैं ये भी कंप्लीट कर चुके हैं। ऐसे Part 10 में जो चार चैप्टर हैं वो भी कंप्लीट हो गया है। Part 11 जो हमारा चार चैप्टर है वो बाकी रह गया है, जो कि आज हम कंप्लीट करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो पार्ट नंबर 11 जो है हमारा, part number 11, chapter number 45, 46, 47, 48, चार चैप्टर इसमें हमें करने हैं, ठीक है। ये चारों चैप्टर आज हमें करने हैं। तो पेज नंबर 52, पेज नंबर 52 ओपन कर लिए। सबसे पहले चैप्टर नंबर 45 से स्टार्ट करते हैं। चलिए, तो पेज नंबर 52 ओपन कर लिए जल्दी से और स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर। पेज नंबर 52 ओपन कर लिए स्टूडेंट्स। पेज नंबर 52 ओपन करिए और यहाँ देखिए ये हमारा फर्स्ट पेज है, सॉरी पेज नंबर 50, पेज नंबर 54, पेज नंबर 54 ओपन करिए। यहाँ से हमारा चैप्टर नंबर 45 से स्टार्ट है, Part नंबर 11। तो 45 पे हमारा सबसे पहले आप यहाँ पर लिखेंगे Part नंबर 11 और यहाँ पर डेट भी मेंशन करेंगे। डेट किस दिन की लिखेंगे, जिस दिन ये वीडियो यानी Part 11 के जिस दिन वीडियो अपलोड होगी उस दिन, यानी चैप्टर नंबर 45, 46, 47, 48 जितने भी Part 11 में चैप्टर्स हैं उन सभी पर वो डेट डालेंगे आप जिस दिन Part 11 की वीडियो यूट्यूब पर अपलोड हो जाएगी, ठीक है। मतलब जिस दिन Part 11 की वीडियो यूट्यूब पर आएगी उस दिन जो तारीख होगी वो यहाँ पर आपको सभी, सभी चैप्टर पर लिख देना है जितने चैप्टर Part 11 के अंदर हैं। तो यहाँ पर भी लिखिएगा, ठीक है। यहाँ पर Part 11 मेंशन करना है। चैप्टर नंबर 45 क्या है हमारा, human body facts. Human body facts के बारे में पढ़ेंगे हम, इंसान की जो बॉडी है उसके फैक्ट्स के बारे में, उसके बारे में पढ़ेंगे हम कुछ। By years of age 60% of man and 40% of women sneeze. ये कह रहे हैं सालों, अ, मतलब उम्र के हिसाब से अगर मैं बात करूं तो ईयर्स ऑफ एज के हिसाब से बताऊं तो 60% मैन और जो 40% वुमेन है वो स्नीज हो चुके हैं। क्या है, स्नीज हैं।
मतलब स्नीज़ क्या होता है? तो स्नीज़ का मतलब होता है छींकना या सांस अंदर लेना, ठीक है। जो सर्दी में नज़ले में जो है सांस अंदर लेते हैं या हम छींकते हैं तो उसे क्या कहते हैं? स्नीजिंग करना, स्नीज़। चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं डायरेक्ट हम अपना चैप्टर। एन एडल्ट फर्स्ट है यहाँ पर, an adult start of life with 300 bones and end up with only 206 bones. ये कह रहे हैं एक एडल्ट जो है जब वो पैदा होता है, या एक हम एडल्ट की बात करें, बड़े इंसान की बात करें, तो जब वो बच्चा होता है, जब वो पैदा होता है, या बचपने की बात करें उसकी, तो 300 बोन, 300 हड्डियों से उसके जिस्म की शुरुआत होती है। क्या जब वो शुरू शुरू में इंसान होता है, कोई भी अगर घर में छोटे बच्चे होते हैं, ठीक है, तो उनकी जो है हड्डियाँ जो होती हैं, नंबर ऑफ बोन्स जो होती हैं वो 300 होती हैं, ठीक है। कितनी बोन होती हैं? 300 हड्डियाँ होती हैं। मगर एंड अप कहाँ होता है? तीन दो सौ छः पर। मतलब शुरुआत में जब बच्चे छोटे छोटे होते हैं बिल्कुल ही, तो उनके अंदर 300 हड्डियाँ होती हैं, मगर जब वो बढ़ने लगते हैं तो वही हड्डियाँ आपस में मिलती जाती हैं और आखिर तक 206 हड्डियाँ हो जाती हैं। मतलब लास्ट एज जो होती है, लास्ट स्टेज जो होती है हड्डियों की, वो 206 काउंटिंग होती है, उसके बाद फिर कम नहीं होती हैं। मतलब शुरू की जो 300 हड्डी होती हैं वही आपस में ज्वाइन होती रहती हैं और एक समय ऐसा आता है वो 206 हड्डी बन जाती हैं मिलके, और वही 206 हड्डी फिर जब तक इंसान जिंदा रहता है जब तक वही हड्डी चलती रहती हैं, ठीक है। ह्यूमन बॉडी के अंदर जो है कितनी हड्डियाँ होती हैं? 206। अगर कोई पूछे ह्यूमन बॉडी के अंदर, अगर हम बच्चों की बात करें, बेबी के अंदर, तो उसके अंदर जो है क्या होता है? 300 हड्डियाँ, ठीक है। सिंपल अगर कोई पूछे इंसान के अंदर कितनी हड्डियाँ होती हैं तो आप बताएँगे 206। अगर कहेगा कोई कि बच्चे के अंदर कितनी होती हैं तो आप कहेंगे 300, ठीक है। और वही फिर 300 हड्डियाँ जो है जब बच्चा बढ़ने लगता है तो हल्के हल्के करके आपस में मिलती हैं, इधर उधर मिक्स होती हैं और 206 हो जाती हैं। फिर यहाँ पर देखिए सेकंड है similar to fingerprint everyone also has a unique tongue print. ये कह रहे हैं जैसे कि हमारा फिंगर प्रिंट की बात करें बच्चों तो सिमिलरली जैसे कि हर इंसान का फिंगर प्रिंट अलग होता है। क्या फिंगर प्रिंट जो हम मोबाइल में लगाते हैं या कहीं भी अंगूठा लगाते हैं तो हर किसी का अंगूठा जो है उसका जो प्रिंट होता है, उसका जो निशान होता है, उसका जो छापते हैं हम अपना अंगूठा, वो हर किसी का डिफरेंट होता है। इसी तरह से हमारे ज़बान का जो हमारे टंग होता है इसका भी एक प्रिंट जो होता है वो सभी इंसान का डिफरेंट होता है। यानी अगर हम आइडेंटिटी आइडेंटिटी के लिए या आधार कार्ड आधार कार्ड बनते हैं, आपने देखा होगा उसके लिए पूरे हाथ के फिंगरप्रिंट्स लेते हैं, तो अलग अलग जगह पर हमारे अंगूठे लगवाए जाते हैं। तो इस तरह से जो है अगर हम ज़बान की बात करें, अपने टंग की बात करें, तो वो भी जो है डिफरेंट फिंगरप्रिंट शो करता है। हर इंसान के फिंगर सॉरी हर इंसान के टंग प्रिंट जो है डिफरेंट होते हैं, अलग होते हैं। ऐसा कोई इंसान नहीं है कि उसका और दूसरे इंसान का जो है उससे मैच कर जाए टंग प्रिंट। थर्ड है do you remember that your nose is not as sensitive as a dog. ये कहना है क्या आपको पता है या आपको मालूम है या आप जानते हैं कि आपकी जो नाक है, आपकी जो नो, नोज़ है वो इतनी सेंसिटिव नहीं है जैसे कि एक डॉग की होती है, जैसे एक कुत्ते की होती है। क्योंकि डॉग की अगर बात करें तो आपने देखा होगा डॉग को जो है पुलिस पुलिस वाले फ़ौज में बहुत जगह पर जो होते हैं वो लोग यूज़ करते हैं उसे। क्यों? क्योंकि डॉग की जो नाक होती है, नोज़ होती है, वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, बहुत बारीक से बारीक, छोटी से छोटी, हल्की सी हल्की स्मेल सूंघ के पता कर लेती है। कई सौ किलोमीटर तक की स्मेल जो है चेक करता हुआ वो जा सकता है कि कहाँ, अगर किसी की स्मेल उसे सूंघा दी जाए और कहा जाए इस स्मेल को फॉलो करो तो वो स्मेल जो है कई सौ किलोमीटर तक वो सूंघता हुआ जा सकता है। तो वो काफ़ी सेंसिटिव होता है, उसकी नाक उसकी काफ़ी काफ़ी सेंसिटिव होती है, काफ़ी बेहतर उसकी नाक होती है कि वो काफ़ी जो है उसकी मतलब सेंसिंग, सेंस की जो क्वालिटी है, उसकी सूंघने की क्वालिटी है, वो ज़्यादा बेहतर होती है हम लोगों के मुकाबले, इंसान के मुकाबले। But it can remember five one tens hundred thousand ten thousand different scent. मगर जो हमारी नाक है वो पचास हज़ार डिफरेंट सेंट जो है याद रख सकती है। क्या हमारी नाक जो है इतनी सेंसिटिव, इतनी पावरफुल नहीं है कि हम जो है इतनी दूर दूर की खुशबू सूंघ लें या हम जो है एक जगह से खुशबू सूंघ के दूसरी जगह जा पाएँ और कह पाएँ कि ये सेम खुशबू है जो वहाँ आ रही थी, या हम सूंघते हुए पहुँच पाएँ। जैसे डॉग क्या करते हैं, आपने देखा होगा मिलिट्री में या फौजी या पुलिस वाले यूज़ करते हैं, तो उसे जो है क्या करते हैं वो लोग, जैसे कोई भी सबूत मिलता है तो उसमें जो स्मेल आ रही होती है जिस क्रिमिनल की, जिसने खून किया है, जैसे कोई चाकू मिला तो उस आदमी की स्मेल सूंघाई जाती है, वो स्मेल सूंघता हुआ पूरे रास्ते पर उसी जगह जाता है जहाँ पर वो क्रिमिनल होता है। क्यों? क्योंकि उसकी नाक इतनी सेंसिटिव होती है कि वो छोटी सी छोटी हल्की सी हल्की स्मेल जो है क्या कर लेता है, सूंघ लेता है। मगर हम लोग अगर अपनी बात करें, इंसानों की बात करें, ह्यूमन बीइंग की, तो हम लोग क्या है, हम लोग इतनी ज़्यादा सेंसिटिव नहीं है, मगर पचास हज़ार अलग अलग तरह के सेंट जो हैं हम याद रख सकते हैं अपने नाक में। अगर आपने पचास हज़ार तरीके के सेंट जो है सूंघे हैं, स्मेल कर रहे हैं, तो आपको जो है वो जो है दोबारा सूंघने पर नया नहीं लगेगा, क्योंकि आपको वो चीज़ें याद रहेंगी। वो भी पचास हज़ार भी डिफरेंट तरह के सेंट्स अगर कोई इंसान दिखा दे तो वो इंसान वैसे ही भूल जाएगा कौन सा क्या, कौन सा किसका नाम था, क्या नाम था। मगर हमारी जो नोज़ है वो इतनी सेंसिटिव है, इतनी इतना तो है कि वो पचास हज़ार डिफरेंट जो सेंट होते हैं उन्हें याद रख सकती है। अब यहाँ पर फोर है हमारा, we get a new stomach living every three और फोर डेज। ये कह रहे हैं हमारा जो न्यू स्टमक है वो हर तीन से चार दिन बाद जो है हमें मिलता है। मतलब हमारा जो पेट है, जो हमारा स्टमक है, जो हमें बाहर दिखता है वो नहीं, अंदर का बात कर रहा हूँ, इंटीरियर की बात कर रहा हूँ, अंदर वाले हिस्से की। तो वो जो है हर तीन से चार दिन बाद जो है हमारा एक स्टमक जो है वो नया हो जाता है, ठीक है, मतलब वो दोबारा से तैयार हो जाता है, नया स्टमक मिल जाता है हमें। क्यों? अगर ऐसा नहीं होता, if we don't the if we do not the strong acid, if we don't the strong acid that our stomach uses to digest food would also digest our stomach. मतलब ये सिंपल सा क्या कहना चाह रहे हैं कि अगर हमें ऐसा नहीं होता है तो हमारा जो स्ट्रॉन्ग एसिड हमारे पेट के अंदर होता है, हमारे पेट के अंदर क्या होता है, एक एसिड होता है बच्चों जो कि हमारे खाने को गलाता है। क्या? The if we don't the strong acid that our stomach uses to digest food would also digest our stomach. ये कह रहे हैं वो स्ट्रॉन्ग एसिड जो कि हमारा स्टमक जो है यूज़ करता है खाने को पचाने के लिए, खाने को डाइजेस्ट करने के लिए, वो हमारे स्टमक को भी डाइजेस्ट कर देगा। अगर ऐसा नहीं हुआ, हमें तीन से चार दिन बाद अगर नया स्टमक नहीं मिला तो हमारा जो एसिड पेट के अंदर, हमारे स्टमक के अंदर जो मौजूद है वो खाने को तो गलाएगा ही गलाएगा, उसके साथ साथ हमारा स्टमक भी गला देगा।
फिर है 5 हमारा, people sweat a lot from their feet, a pairs of feet have one tens hundred thousand ten thousand lakh five lakh sweat glands and can produce more than print of sweat a day. ये कह रहे हैं एक आदमी जो है, इंसान जो होता है, हम लोग अपनी बात करें तो जो पसीना ज़्यादा आता है वो उसके पंजों से ज़्यादा आता है। क्या इंसान जो होते हैं, हम लोग जो ह्यूमन बीइंग है, जैसे हम लोगों की पूरी बॉडी को छोड़कर जो हमारे पंजे हैं, फीट जो होते हैं, नीचे तलवा जो होता है, ठीक है, हमारे नीचे का हिस्सा पैर जो होता है हमारा फीट, तो यहाँ पर जो है सबसे ज़्यादा पसीना निकलता है। और जो है 5 lakh, one ten hundred thousand ten thousand lakh, कितने लाख, 5 लाख, क्या कह रहे हैं, a pair of feet have, एक फीट का जो पेयर है, मतलब दोनों पैर की बात करें अगर हम, पेयर मतलब जोड़ा, तो एक दो, ये दो जो पैर हैं, पंजे हैं, ये जो फीट हैं, इसमें 5 लाख स्वेट ग्लैंड्स होते हैं और जो है more than print of sweat a day, और उससे भी ज़्यादा जो है स्वेट निकाल सकते हैं एक दिन में, इतना पसीना बह जाता है एक दिन में निकाल सकते हैं। अब नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 55 पर चैप्टर नंबर 46 कंप्यूटर टर्म। अब ये कंप्यूटर की कुछ टर्म्स हैं, इसे देखेंगे। मैच, यहाँ पर भी आपको Part 11 लिख लेना है, ठीक है, मेंशन कर देना, यहाँ पर आपको डेट मेंशन कर देनी है किस दिन ये वीडियो यूट्यूब पर अपलोड होगी, मतलब जिस दिन Part 11 की वीडियो अपलोड होगी उस दिन की यहाँ पर आपको डेट लिख देनी है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Match the description with these computer terms. ये कह रहे हैं कंप्यूटर की टर्म्स जो आपको यहाँ पर दिए हैं, इनसे जो है ये जो डिस्क्रिप्शन दिया है इसके बारे में थोड़ा सा डेफिनेशन टाइप की दी है, इसे जो है मैच करना है, ठीक है। सिंपली क्या करना है, इसे हमें मैच करना है। चलिए match the following description with these computer terms. पहला क्या है यहाँ पर, to start up a computer. ये कह रहे हैं कंप्यूटर को स्टार्ट अप करते हैं तो हम उसे क्या कहते हैं बच्चों, तो मैंने ब-, ये आपको कंप्यूटर में पढ़ाया है, ठीक है, आपने पढ़ा होगा, अगर नहीं भी पढ़ा होगा तो आपको पढ़ना चाहिए। उसे हम कहते हैं बूट। बूटिंग सुना होगा आपने, बूटिंग, ठीक है। तो जो कंप्यूटर हमारा स्टार्ट हो रहा होता है तो उस पर जो लाइट जलती है, यानी हमें समझ में आ जाता है कि हाँ हमारा कंप्यूटर ऑन हो गया। वो कैसे पता चलता है, बूट से, यानी उसे हम क्या कहते हैं, बूट, ठीक है। एफ के आगे फर्स्ट लिख लिए। सेकंड है हमारा यहाँ पर देखिए, सेकंड क्या है, large collection of information organise so that it can be retrieve and use in different ways. ये कह रहे हैं लार्ज कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन जो है ऑर्गेनाइज होती है, एक जगह पर ऑर्गेनाइज वे में रखी जाती है ताकि हम उसे जो है रिट्रीव कर पाएँ और डिफरेंट वेज में यूज़ कर पाएँ। तो उसे हम क्या कहते हैं, उस लार्ज कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन को, तो उसे हम क्या कहते हैं, यहाँ पर देखिए डाटाबेस कहते हैं। क्या कहते हैं हम उसे, डाटाबेस कहते हैं। डाटाबेस एक हमारा तरीका होता है जहाँ पर हम लार्ज कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन को ऑर्गेनाइज करते हैं, वेल ऑर्गेनाइज मैनर में रखते हैं और उसे जो है इस तरीके से रखते हैं कि हम उसे बाद में रिट्रीव कर पाएँ, उसे यूज़ कर पाएँ, इस्तेमाल कर पाएँ, ठीक है। तो हमारा दूसरे का हो गया डी, तो डाटाबेस के आगे यहाँ पर लिख लिए 2। थर्ड है sending information from a personal computer to a host computer. ये कह रहे हैं एक इन्फॉर्मेशन जो है पर्सनल कंप्यूटर से होस्ट कंप्यूटर को भेजना, इस तरह की इन्फॉर्मेशन को भेजने को हम क्या कहते हैं, तो इसे हम कहते हैं अपलोडिंग। आपने कभी सुना होगा, अपलोडिंग सुना होगा आपने, ठीक है। थर्ड वाला देखिए, ये है हमारा sending information from a personal computer to a host computer. तो आपने कभी सुना होगा वीडियो अपलोडिंग। तो हम जो है अपने पर्सनल कंप्यूटर से होस्ट कंप्यूटर जो होता है हमारा, उस तक वहाँ पर जो है इन्फॉर्मेशन पहुँचाते हैं, तो उसे हम कहते हैं अपलोडिंग करना, ठीक है, इन्फॉर्मेशन अपलोड करना। तो एच हो गया हमारा 3।
फोर्थ है an error in software of hardware that causes a program to menu malfunctioning. ये कह रहे हैं एक एरर जो कि सॉफ्टवेयर ऑफ हार्डवेयर, क्या an error in software of hardware, hardware के अंदर जो है एक ऐसा एरर आना, जो हार्डवेयर का सॉफ्टवेयर है उसके अंदर एक एरर आना, that causes a program to malfunction, जो कि हमारे प्रोग्राम को माल फंक्शन कर दे, मतलब ख़राब कर दे, जो सही से काम ना करे, उसमें कुछ परेशानी ला दे। तो ऐसे एरर सॉफ्टवेयर के अंदर जो आते हैं उसे हम क्या कहते हैं, बग कहते हैं। क्या कहते हैं, बग। बगिंग सुना होगा आपने, ठीक है। तो सी है इसका फोर्थ, ठीक है, बग। फिफ्थ हमारा a website that serves as a gateway to the internet. ये कह रहे हैं a website that serves as a gateway to the internet, एक वेबसाइट जो कि है आपको इंटरनेट के लिए एज अ गेटवे प्रोवाइड करता है, मतलब गेटवे मतलब सिंपल हम कह सकते हैं एंट्री, ठीक है। तो उसे हम क्या कहते हैं, जहाँ से हमारा वेबसाइट जो है हमारी, अ, मतलब जो हमारा सिंपल इंटरनेट है वहाँ पर हम उसे यूज़ करने के लिए कोई ना कोई वेबसाइट हम जो है स्टार्ट करते हैं जिसके ज़रिए हम जो है इंटरनेट यूज़ कर पाते हैं। तो इंटरनेट के तक पहुँचने के लिए एक जो वेबसाइट है जो कि हमें एज अ गेटवे सर्व करता है उसे हम क्या कहते हैं, पोर्टल। क्या कहते हैं, पोर्टल। तो बी के आगे लिख लिए फाइव। सिक्स्थ है smallest unit of data. Data का जो सबसे यूनिट स्मॉलेस्ट यूनिट होता है उसे हम क्या कहते हैं, डेटा का सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होता है उसे हम क्या कहते हैं। तो आपने कई यूनिट सुने होंगे, बिट, बाइट, ठीक है, जीबी और गीगा, बहुत सारे सुने होंगे। तो स्मॉलेस्ट यूनिट जो हमारा होता है डेटा का उसे हम कहते हैं बिट, ठीक है, वन बिट, टू बिट, जैसे हम कहते हैं ना एक जी बी, दो जी बी, तीन जी बी, तो ऐसे हमारा बिट, बाइट, ठीक है, बहुत ज़्यादा ऐसे अलग अलग होते हैं, गीगा, टेरा, ऐसे बहुत सारे होते हैं। तो इसमें हमारा जो सिक्स्थ है स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ डेटा वो होता है हमारा बिट। सबसे छोटा जो यूनिट होता है डेटा का उसे हम बिट कहते हैं। तो ए के आगे आप यहाँ पर मेंशन करिए सिक्स, यहाँ पर सिक्स, सिक्स लिखिए। सेवेंथ है हमारा यहाँ पर software application use to locate and display web pages. ये कह रहे हैं वो सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन जो कि हमारे use to locate and display web pages, मतलब वेब पेजेस को लोकेट करने के लिए और डिस्प्ले करने के लिए हम यूज़ करते हैं। तो सेवेंथ का हमारा क्या है, सेवेंथ का है जे, सेवेंथ का है जे वेब ब्राउज़र। क्या है सेवेंथ का, J web browser. Web browser ही हमारा एक ऐसा सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है जो कि हम किसी भी वेब पेज को डिस्प्ले करने के लिए, लोकेट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा जे वेब ब्राउज़र सेवेंथ। आठ है हमारा यहाँ पर technology that uses radio waves to provide wireless high speed internet and network connection. ये कह रहे हैं वो टेक्नोलॉजी जो कि रेडियो वेव्स को यूज़ करती है किस लिए, हमें जो है wireless high speed internet and network connection provide करने के लिए। ऐसी टेक्नोलॉजी जो कि वायरलेस हाई स्पीड इंटरनेट और नेटवर्क कनेक्शन हमें पहुंचाने के लिए जो है रेडियो वेव का इस्तेमाल करती है, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हर कोई जानता है, उसे कहते हैं वाईफाई। क्या कहते हैं, वाईफाई कहते हैं। आठवां लिख दिए, ई के आगे एट लिख दिए, ठीक है, एट का हो गया ई। फिर नाइन्थ है amount of information equal to one thousand twenty four megabyte.
ये कह रहे हैं amount of information equal to 1024 megabyte, 1024 megabyte के बराबर की इंफॉर्मेशन को हम क्या कहते हैं, गीग। गीगा होना चाहिए वन, वन गीग, ठीक है। एक गीग जो होता है वो one mega, one thousand twenty four, one thousand twenty four megabytes के बराबर होता है। तो आई के आगे लिख दिए 9। फिर टेंथ है हमारा पर्सनल जर्नल और डायरी, पर्सनल जर्नल और diary that people put on a website for other to read. ये कह रहे हैं वो पर्सनल जर्नल्स या कोई ऐसी डायरी जो कि लोग बाग अपनी वेबसाइट पर डालते हैं कि दूसरे लोग उसे पढ़ें, तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं ब्लॉग। लोग बाग अलग-अलग ब्लॉग अपने डालते हैं, ठीक है, अलग-अलग उस वीडियोज़, ऑडियोज़ या ऐसी सिंपली, ठीक है। तो उससे क्या होता है, लोग बाग उसे पढ़ते हैं, फिर उसे जानते हैं। अब आजकल तो बहुत ज़्यादा चल रहा है, ठीक है, तो उसे हम क्या कहते हैं, ब्लॉग कहते हैं। दसवां हो गया हमारा जी, वेब ब्लॉग। तो ये सारे आप नंबर एक बार देख लिए। एक हमारा है 6, बी है 5, सी है 4, डी है 2, ई है हमारा 8, एफ है 1, उसके बाद जी है 10, एच है 3, आई है 9, जे है 7। ये करने के बाद नेक्स्ट पेज पर आइए। नेक्स्ट पेज है हमारा यहाँ पर page number 56, chapter number 47, science quiz. अब साइंस क्विज, अब ये साइंस क्विज से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं। पहले यहाँ पर सबसे पहला काम Part 11 लिखना और डेट लिखना, Part 11 जिस दिन अपलोड हो उस दिन की। चलिए स्टार्ट करते हैं। आंसर दीज क्वेश्चन, क्या है हमारी हेडिंग, आंसर दीज क्वेश्चंस। बस सिंपल इसमें क्वेश्चंस हैं यहाँ पर कुछ, उसके हमें आंसर्स देने हैं। पहला क्या है, which is the most abundant metal on the earth, which is the most abundant metal on the earth. जो सबसे ज़्यादा अबेंडेंट मेटल है अर्थ पर उसे हम क्या कहते हैं, मतलब कौन सा है वो, उसका नाम क्या है जो सबसे ज़्यादा अबेंडेंट मेटल है अर्थ पर, तो वो क्या है, एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम जिसे हम एल्यूमिनियम एल्यूमिनियम कहते हैं, तो एल्यूमिनियम नहीं होता है, एल्यूमिनियम होता है, ठीक है स्टूडेंट। एबेंडेंट का मतलब क्या होता है, एबेंडेंट का मतलब होता है जो ज़्यादा अमाउंट में पाया जाता हो। क्या मतलब, जो बहुत ज़्यादा पाया जाता हो, जो आराम से कहीं भी मिल जाए। तो जो एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम है जो अर्थ पर हमारे, वो सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला मेटल है। सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला मेटल कौन सा है हमारा, एल्यूमिनियम, ठीक है, जिसे हम कहते हैं मोस्ट अबेंडेंट, सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला। तो ये हो गया एल्यूमिनियम। सेकंड है which gas is the in the air mostly made of. ये कह रहे हैं कौन सी गैस जो है एयर के अंदर जिससे, जो कि हमारी एयर ज़्यादातर जिससे बनी हुई है। तो आपने जब एयर का कंपोजिशन देखा होगा तो उसमें बहुत सारी तरह की गैसेज होती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और अदर गैसेस। तो नाइट्रोजन आपने देखा होगा उसमें जो है बहुत ज़्यादा परसेंटेज उसका जो है वो नाइट्रोजन का है, ठीक है। ज़्यादातर जो गैस हमारी है मेनली हमारा 70% जो है हमारा वो कितना है, नाइट्रोजन है। तो ये क्या हो गया हमारा नाइट्रोजन, यहाँ पर लिख लिए नाइट्रोजन। थर्ड है हमारा which gas is called laughing gas. ये कह रहे हैं कौन सी गैस ऐसी है जिसे हम लाफिंग गैस कहते हैं। तो आपने अगर सुना होगा तो आपको याद होगा नाइट्रस ऑक्साइड जो गैस होती है उसे हम लाफिंग गैस भी कहते हैं, ठीक है। नाइट्रस ऑक्साइड जो होती है उसे हम क्या कहते हैं, लाफिंग गैस। तो यहाँ पर लिख लिए नाइट्रस ऑक्साइड। फोर्थ है हमारा which acid does an orange contain.
क्या बताना है हमें यहाँ पर कि कौन सा एसिड जो होता है वो ऑरेंज के अंदर होता है, तो वो होता है सिट्रिक एसिड। सिट्रिक एसिड जो है हर खट्टे फ्रूट के अंदर होता है, जो हमारा आंवला होता है, नींबू होता है, ठीक है, ऑरेंज यानी जो हमारे संतरे होते हैं वो, या जो मौसमी होती हैं वो, जितने भी हमारे जो खट्टे होते हैं उसे हम कहते हैं सिट्रस फ्रूट भी कहते हैं हम उन सबको, इन सबको हम सिट्रस फ्रूट भी कहते हैं क्योंकि इसके अंदर सिट्रिक एसिड पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये अगर कोई पूछता है कि आंवला के अंदर क्या होता है, ठीक है, तो सिट्रिक एसिड उसके अंदर होता है। जितने भी सिट्रस फ्रूट होते हैं यानी खट्टे फ्रूट होते हैं जिसके अंदर सिट्रिक एसिड पाया जाता है, इन सबको हम सिट्रस फ्रूट भी कहते हैं। तो यहाँ पर लिख दिए सिट्रिक एसिड। फिफ्थ है which gas in its solid form is called dry ice. ये कह रहे हैं कौन सी गैस जो कि अपनी सॉलिड फॉर्म में होती है उसे हम ड्राई आइस कहते हैं। तो जो हमारी कार्बन गैस होती है, अगर हम ड्राई कार्बन ले लें, यानी सिंपल सॉरी ड्राई कार्बन नहीं मतलब सॉलिड कार्बन ले लें जिसे हम सॉलिड फॉर्म में कहते हैं, तो सॉलिड कार्बन भी कहते हैं, ड्राई आइस भी कहते हैं। तो जो अगर हमारी कार्बन जो हमारी गैस है अगर वो सॉलिड फॉर्म में हो तो उसे हम कहते हैं ड्राई आइस, ठीक है। तो यहाँ पर कार्बन लिख दिए। सिक्स है which two gases is a star made of made of. ये कह रहे हैं कौन सी दो गैसेस हैं जिससे हमारे जो स्टार हैं वो बने हुए हैं, तो बने हैं हाइड्रोजन एंड हीलियम से। क्या? हाइड्रोजन एंड हीलियम। हीलियम की स्पेलिंग में यहाँ मिस्टेक है, H E L I U M. क्या? H E L I U M, यहाँ पर यू एम है, ठीक है, हीलियम। तो जो हमारे स्टार्स हैं, जो हमारे चाँद, सॉरी जो हमारे तारे हैं, सितारे हैं जो, वो सब हाइड्रोजन और हीलियम से मिलकर बने हुए हैं, ठीक है। फिर हमारा सेवेंथ है what are sounds less than twenty hertz called. ये कह रहे हैं वो कौन सी साउंड्स हैं होती हैं जो कि हमारे दो हर्ट्ज बीस हर्ट्ज से छोटी मतलब नीची होती हैं, कम होती हैं। हम जो हमारे कान सुन पाते हैं वो होते हैं बीस हर्ट्ज से दो हज़ार हर्ट्ज, ठीक है, twenty two twenty two two thousand hertz तक हम जो है खाली सुन सकते हैं। तो इंफ्रासोनिक जो होती है वो बीस हज़ार बीस हर्ट्ज से कम होती है। ऐसी फिर हमारी अल्ट्रासोनिक होती है, ठीक है। तो हमारी ऐसी दो तरह की होती हैं जो कि हम सुन नहीं पाते हैं। अगर बीस हर्ट्ज से कम हल्की होगी साउंड तो हम नहीं सुन पाएँगे, वो फिर जानवर ही सुन पाते हैं, या दो हज़ार हर्ट्ज से ज़्यादा होगी तो वो जान-, जानवर सुन पाते हैं, हम लोग नहीं सुन पाते हैं। हमारी एबिलिटी, हमारे कान में इतनी कैपेसिटी नहीं है कि हम उससे नीचे या उससे ऊपर सुन पाएँ। तो जो बीस हर्ट्ज की हमारी, अ, लेस देन इससे जो हमारी साउंड होती है उसे हम कहते हैं इंफ्रासोनिक। क्या कहते हैं? इंफ्रासोनिक। ये आप नाइन्थ क्लास में पढ़ेंगे। एट्थ है which single element is graphite compose of. ये कह रहे हैं कौन सा सिंगल एलिमेंट है जो कि हमारे ग्रेफाइट कंपोज ऑफ, मतलब ग्रेफाइट जिसके मतलब जो ग्रेफाइट के अंदर होता है, तो वो होता है कार्बोनेट। क्या होता है? कार्बोनेट। कार्बोनेट जो है हमारे ग्रेफाइट के अंदर होता है, सिंगल एलिमेंट यही, ठीक है। यहाँ पर लिख लिए कार्बोनेट। फिर हमारा नाइन्थ है what is the chemical name of washing soda. Washing soda आपने सुना होगा, नहीं सुना होगा तो जानते होंगे, ठीक है, सोडा तो सुना ही होगा। तो वॉशिंग सोडा जो होता है, एक होता है वॉशिंग सोडा, एक होता है बेकिंग सोडा। क्या? एक होता है वॉशिंग सोडा, एक होता है बेकिंग सोडा। तो जो वॉशिंग सोडा होता है उसका केमिकल नेम होता है सोडियम कार्बोनेट। क्या होता है वॉशिंग सोडा का केमिकल नेम? सोडियम कार्बोनेट, ठीक है।
फिर है हमारा what is the chemic sorry what reduces the loss of heat in a vacuum flask. ये कह रहे हैं अगर वैक्यूम फ्लास्क के अंदर जो है हमें हीट का लॉस जो हो रहा है उसे कम करना है तो हम क्या करते हैं, उसके लिए हम सिल्वरी सिल्वरिंग कर देते हैं। क्या? सिल्वरिंग कर देते हैं, ठीक है। अब ये सब चीज़ें आपके नाइन टेंथ की हैं, ये आप नाइन्थ क्लास में टेंथ क्लास में केमिस्ट्री में पढ़ेंगे, ठीक है। नाइन्थ में मतलब पढ़ेंगे ज़्यादातर चीज़ें, इसमें ज़्यादा हाई फाई नहीं है, खाली आपको ये याद रखना है कि केमिकल नेम वॉशिंग सोडा का क्या होता है, सोडियम कार्बोनेट, ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए। फिर केमिकल फार्मूला क्या होता है ये आप वहाँ पर सीखेंगे। फिर है what is the chemical name of baking soda. हमारे घर में जो बेकिंग सोडा होता है, आपने सोडा देखा होगा, बेकिंग सोडा मतलब जो बेकिंग के लिए यूज़ करते हैं, वॉशिंग सोडा जो वॉशिंग के लिए यूज़ करते हैं, तो जो बेकिंग सोडा होता है उसका केमिकल नेम होता है सोडियम बाई कार्बोनेट। वॉशिंग सोडा का क्या होता है, सोडियम कार्बोनेट, और बेकिंग सोडा का होता है सोडियम बाई कार्बोनेट। थोड़ा सा ही फर्क होता है बस, ठीक है। केमिकल फार्मूला जब आप ट्वेल्थ नाइन टेंथ में देखेंगे तब आपको अच्छे से समझ में आएगा। वैसे अभी इसमें समझने का क्या है, आपको बस नाम याद करने हैं, ठीक है। वॉशिंग सोडा का सिंपल नाम याद करना है सोडियम कार्बोनेट, बेकिंग सोडा का सोडियम बाइकार्बोनेट। और अगर किसी वैक्यूम फ्लास्क में एक ऐसा फ्लास्क, ठीक है, ऐसा फ्लास्क होता है कांच का एक ऐसे क्लोज स्ट्रक्चर मान लो, कांच का एक क्लोज, जैसे हमारी ट्यूब होती है, ट्यूब लाइट होती है, तो उसकी जो ट्यूब होती है, ऐसी मान लो एक वैक्यूम फ्लास्क होता है, उसके अंदर से हीट लॉस ना हो उसके लिए हीट लॉस को रिड्यूस करने के लिए सिल्वरिंग कर दी जाती है उसके ऊपर। ये सारी चीज़ें आप और अच्छे से डिटेल में समझेंगे, ठीक है, जब आप नाइन टेन में पहुँचेंगे। ट्वेल्थ है which type of mirror is use in automobile by the driver to have a rear near view. ये कह रहे हैं कौन से तरह का मिरर जो है ऑटोमोबाइल ड्राइवर जो होता है वो यूज़ करता है अपने कार के अंदर, या जो आपके कार हैं, बसेस हैं, इसके अंदर जो साइड में आपने मिरर देखे होंगे या बाइक के अंदर, तो वो कौन से मिरर होते हैं। तो बच्चों देखो, मिरर जो है हमने अभी तक जो हम जिसमें अपना चेहरा देखते हैं वो हमारा सिंपल मिरर होता है। क्या सिंपल होता है, जिसे हम कहते हैं प्लेन मिरर। क्या कहते हैं हम अपना जो हमारा जिसमें चेहरा देखते हैं हमारे घर में जो होता है उसे हम कहते हैं प्लेन मिरर। और जो बाइक में लगा होता है या वैसे भी बाकी जगह पर, तो वो दो तरह के और मिरर होते हैं, एक होता है कॉन्वेक्स, एक होता है कॉनकेव। क्या? कॉन्वेक्स, एक होता है कॉनकेव। तो जो हमारे ऑटोमोबाइल यानी जो गाड़ियों में लगाए जाते हैं वो होता है कॉन्वेक्स मिरर। क्या होता है? कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स मिरर होता है, ठीक है। तो कॉन्वेक्स लिख लिए। थर्टीन है what is the lighter part of the shadow cast called. ये कह रहे हैं जो शेडो कास्ट का जो सबसे लाइटर पार्ट होता है उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं पेनुम्ब्रा, ठीक है। Fourteen which gas protect us from harmful ultraviolet radiation from the sun. ये तो आपको पता ही होगा, ये तो आप मेरे हिसाब से एसएसटी में फोर्थ फिफ्थ से ही पढ़ते हुए आ रहे होंगे कि जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से हमें सन बचाती है, सॉरी जो सन की अल्ट्रावायलेट जो रेडिएशन आते हैं उससे जो हमें बचाता है उसे हम क्या कहते हैं, उस गैस को हम कहते हैं ओजोन। और वही हमारा ओजोन मिलकर पूरी एक लेयर बना लेता है जिसे हम कहते हैं ओजोन लेयर। और वही हमारा क्या होता है जो कि हमें रेडिएशन से बचाता है, जो कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, सन की रोशनी आती तो आपको क्या लग रहा है खाली साफ़ सुथरी रोशनी आती है? नहीं, चाय भी बनाते हैं तो उसके अंदर चाय पत्ती हमें हटानी पड़ती है, फिर चाय पी पाते हैं। इसी तरह जो हमारा सन होता है उसके साथ बहुत सारी हार्मफुल रेडिएशन आती हैं, जो कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशन कहते हैं हम जिन्हें, जो कि अगर ज़मीन तक आ जाए तो इंसानों को वो इतनी गर्मी कर देगी और इंसानों के चेहरे, हाथ, स्किन डिजीज़ होंगी बहुत सारी, ठीक है, स्किन कैंसर, मतलब स्किन से रिलेटेड बीमारियाँ होंगी, बहुत गर्मी बढ़ जाएगी। और अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस क्या होता है, जो ओजोन लेयर होती है, जो ओजोन गैस होती है, वो खूब सारी एक तरह की ये समझ लो, जैसे कि मैंने छोटे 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 टुकड़े मिला के जो है एक बड़ी सी, या सिंपल मैं कहूँ, जैसे हम जो है क्या करते हैं, पत्ते लिए और वहाँ पर बिछाना शुरू कर दिए, ठीक है, जैसे कि हमने छोटे छोटे पत्ते लिए और एक जगह पर बिछाना शुरू कर दिए, तो वो क्या लगेगा, जब हमने खूब सारे पत्ते ऐसे करके मिला दिए और चादर के शेप में बिछा दिए। ऐसे तो होता है जंगलों में क्या करते हैं, नीचे जो है लकड़ी का टुकड़ा रखते हैं, उसके ऊपर पत्ते बिछा देते हैं, जैसे ही कोई जानवर आता है वो घुस जाता है अंदर, गिर जाता है। तो वो क्यों करते हैं, तो वो सिंपली ऐसा करते हैं जैसे कि चादर लग रही हो। तो इसी तरह से हमारी ओजोन जो होती है गैस, ये खूब सारी ओजोन जब मिल जाती हैं तो ओजोन की एक लेयर बना लेती है, एक परत बना लेती है ऊपर, जो कि हार्मफुल रेडिएशंस को वहीं रोक देती है। जो हमारे हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस होते हैं वो वहीं रुक जाते हैं और सिर्फ और सिर्फ हमारी जो यूज़फुल चीज़ें हैं, मतलब जैसे कि सूरज की रोशनी, गर्माहट, वही हमारे ज़मीन तक आ पाती है। फिफ्टीन है with with which gas a fire extinguisher smoothers the fire. ये कह रहे हैं कौन सी गैस से जो फायर एक्सटिंग्विशर होता है वो फायर को स्मूथर करता है, मतलब स्मूथ करता है, मतलब ठंडा करता है, यानी रोकता है। जब कभी आग लग जाती है तो आपने देखा होगा कहीं हॉस्पिटल्स में, स्कूल्स में रेड कलर के हमारे फायर एक्सटिंग्विशर सिलेंडर लगे होते हैं, टंगे होते हैं, उसमें एक पाइप लटका होता है, उसे हम कहते हैं फायर एक्सटिंग्विशर्स। या फायर एक्सटिंग्विशर्स वाले जो आते हैं फायर आग बुझाने वाले, वो लोग जो है किस गैस को इस्तेमाल करते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड को इस्तेमाल करते हैं। क्यों? कार्बन डाइऑक्साइड गैस में ऐसा क्या होता है जिसकी वजह से आग बुझ जाती है? वैसे ये सारी चीज़ें अभी बताने की नहीं, बता देता हूँ आपको, ये सारी चीज़ें आपको साइंस से पढ़नी होती है। तो कार्बन डाइऑक्साइड क्यों लगाते हैं, देखो जब हमें आग जलानी होती है ना, तो आपने कभी देखा होगा जब आग जलाते हैं घर में ठंड में, तो हम लोग क्या करते हैं, फूंक मारते हैं उसके अंदर कि आग बढ़े। क्या हम उसके अंदर फूंक मारते हैं आग के अंदर और आग बढ़ती जाती है। क्यों ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो हमारी आग होती है, जो आग जलाते हैं, वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जलती है। अगर ऑक्सीजन नहीं होगी तो आग नहीं जल पाएगी। आपने कभी देखा होगा, कभी एक मोमबत्ती जलाइए, ठीक है, छोटी सी, और एक कांच के गिलास को उसके ऊपर से ढक दिए, थोड़ी देर बाद मोमबत्ती बुझ जाएगी, थोड़ी देर तक जलेगी। क्यों? क्योंकि गिलास के अंदर जो हमारी ऑक्सीजन होगी वो जब तक रहेगी, जब तक हमारी मोमबत्ती जलेगी। जैसी ऑक्सीजन ख़त्म, वैसे हमारी मोमबत्ती, जो हमारी कैंडल होगी, वो बुझ जाएगी। क्यों? क्योंकि हर जो हमारी जितनी भी हमारी फायर है, अगर हमें फायर जलानी है, आग जलानी है, उसके लिए हमें ऑक्सीजन चाहिए। और जब वो गिलास बंद कर दिया हमने, कहीं से ऑक्सीजन जा ही नहीं रही, अंदर की जो ऑक्सीजन थी वो भी ख़त्म हो गई जल के, ठीक है, तो अब कहाँ से मिलेगी, ठीक है। इसीलिए क्या होता है, जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो जल्दी से उसी के ऊपर जो है आग जहाँ लगी होती है वो कार्बन डाइऑक्साइड डाल दी जाती है उसके अंदर ऊपर गैस। क्यों? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसे कवर कर देती है उस एरिया को और ऑक्सीजन को पहुँचने नहीं देती है। ऑक्सीजन पहुँचती नहीं है तो आग जलती नहीं है। अगर ऑक्सीजन पहुँचती रहेगी, हवा लगती रहेगी, आपने देखा होगा कभी जितनी हवा लगती है उतनी आग बढ़ती जाती है, जितनी हवा लगती है उतनी आग बढ़ती जाती है। तो इसीलिए जो हवा लगती है वो आग नहीं बढ़ती है, ऑक्सीजन उसके साथ जो लगती है वो आग, उसकी वजह से आग बढ़ती है। तो कार्बन डाइऑक्साइड उसके ऊपर डाल देते हैं, जिसकी वजह से ऑक्सीजन की सप्लाई रुक जाती है, पहुँच नहीं पाती। कार्बन डाइऑक्साइड पूरा उसे कवर कर देता है उस जगह को और ऑक्सीजन को पहुँचने नहीं देता है। तो इससे क्या होता है, फिर आग को ऑक्सीजन नहीं मिलती है, फिर वो बुझ जाती है, जैसे कि मैंने बताया अभी कैंडल बुझ जाती है। अब आप सोचते होंगे अच्छा ऐसा है तो हम मोमबत्ती को अगर फूंक मारते हैं तो बुझ क्यों जाती है? तो आपने कभी देखा होगा मोमबत्ती को हम हल्के हल्के फूंक मारेंगे तो नहीं बुझेगी, वो तो हमारे फूंक का प्रेशर इतना होता है, जब हम बिलो करते हैं इतनी तेज़ हम फूंक मारते हैं कि हमारा प्रेशर इतना होता है कि वो प्रेशर से बुझती है, ना कि वो ऑक्सीजन की वजह से बुझती है, ठीक है। ऑक्सीजन अगर मिलती रहेगी तो आग लग, जलती रहती है। इसी वजह से क्या करते हैं, कभी देखा होगा आग लगती है तो लोग बाग गरम गरम, अ, जो सॉरी जो हमारी बोरियाँ होती हैं उसे भिगा भिगा कर उसके ऊपर डालते हैं, जिससे पानी भी, पानी कुछ जगह पर पानी का यूज़ नहीं करते हैं, जैसे इलेक्ट्रिक सर-, शॉर्ट सर्किट होता है, ठीक है। तो जहाँ पर बिजली की वजह से आग लगती है वहाँ पर हम पानी डाल के नहीं बुझाते हैं, वहाँ पर मिट्टी डाल के बुझाते हैं, क्योंकि पानी डाल के बुझाएंगे तो पूरे बिल्डिंग में जहाँ पर आग लगी है बिजली की शॉर्ट सर्किट होने की वजह से वहाँ पर क्या हो जाएगा, करंट फैल जाएगा। इसलिए अलग-अलग तरीके अपनाते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड जो है हमारा, इसका पाउडर भी होता है। आपने कभी फायर एक्सटिंग्विशर यूज़ करना सीखा होगा, जो हमारे सिंपल जो फायर एक्सटिंग्विशर वाले जो हैंड वाले हाथ वाले जो हमारे होते हैं सिलेंडर्स होते हैं, उसे कभी आपने अगर देखा होगा तो उस पर देखिएगा। कई वीडियोस भी यूट्यूब पर मिल जाती हैं जिससे दिखाते हैं उसे यूज़ करना कि कैसे इस्तेमाल होता है, वो पूरा बताते हैं कैसे होता है कैसे होता है। खैर हमने तो पूरा एक्सप्लेन कर दिया कि क्यों होता है कार्बन डाइऑक्साइड गैस क्यों इस्तेमाल की जाती है। तो चलिए ये हो गया हमारा सिंपल सा था। कार्बन डाइऑक्साइड इसलिए इस्तेमाल की जाती है कि वो ऑक्सीजन की सप्लाई जो इधर उधर से आप पूरे हवा में हम कहाँ से ऑक्सीजन रोक देंगे, हर जगह। जब मान लो अगर बाहर सड़क पे किसी के, अ, घर में आग लग गई, अब पूरे घर के चारों तरफ तो हवा ही हवा है, एयर ही एयर मौजूद है, अब वहाँ से हम कहाँ से रोक देंगे कि ऑक्सीजन ना आ पाए? तो ऑक्सीजन ना आने के लिए कोई हम चादर नहीं लगा सकते, ठीक है। ऐसा नहीं हो सकता कि हम जो है गेट बंद कर दें तो ऑक्सीजन रुक जाएगी, या कमरे बंद कर दें ऑक्सीजन रुक जाएगी, नहीं, कुछ नहीं कर सकते हम ऑक्सीजन को रोकने के लिए। सिंपल सा एक तरीका है, कार्बन डाइऑक्साइड उस जगह पर डाल दो जहाँ पर आग लगी हुई है, तो कार्बन डाइऑक्साइड उस जगह को कवर कर लेगी और ऑक्सीजन पहुँच नहीं पाएगी उस तक, उससे पार नहीं हो पाएगी। सिंपल आप ऐसे समझिए, ठीक है, पार नहीं हो पाएगी तो आग नहीं लगेगी। फिर है यहाँ पर साइंटिफिक रिसर्च सेंटर। अब ये कुछ साइंटिफिक रिसर्च सेंटर्स के बारे में बात कर रहे हैं जो कि कहाँ कहाँ मौजूद है, हमें ये बताने हैं। तो यहाँ पर पार्ट नंबर 11 आपको मेंशन करना है और डेट मेंशन करनी है। Answer the following by fill in the correct location. ये कह रहे हैं जो ये आंसर, इनके आंसर दिए, जो आपकी जगह खाली है यहाँ पर ब्लैंक्स को खाली जो ब्लैंक्स हैं यहाँ पर, इसे जो है आपको लोकेशन को करंट लोकेशन यहाँ पर लिख के आपको इसके आंसर्स देने हैं। फर्स्ट देखिए इसका फर्स्ट क्या है, Indian Institute of Petroleum. Indian Institute of Petroleum ये कहाँ पर है? देहरादून में, ठीक है, कहाँ पर? देहरादून में। ये कुछ रिसर्च सेंटर्स हैं जिसके जहाँ पर मौजूद है, हमें ये बतानी है, लोकेशन बतानी है सिंपल उसकी। तो यहाँ पर है हमारा इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पेट्रोलियम, ये मौजूद है हमारा देहरादून में। फिर ऐसी सेकंड है cement research institute of India New Delhi. Third है हमारा Indian Institute of Chemical Biology, ये है हमारा कोलकाता में, ठीक है, कोलकाता।
फोर्थ है नेशनल एरोनॉटिकल लेबोरेटरी, ये है हमारा बेंगलुरु में। नेशनल एरोनॉटिकल लेबोरेटरी कहाँ पर है? बेंगलुरु में। फिफ्थ है central leather research institute Chennai में। कहाँ पर? Chennai. Central leather research institute कहाँ पर है? चेन्नई में। सिक्स्थ है सेंट्रल ड्रग रिसर्च सेंटर, ये हमारा है लखनऊ में। ठीक है, सेंट्रल ड्रग रिसर्च सेंटर कहाँ पर है? लखनऊ में। सेवेंथ है नेशनल मेटलर्जिकल लेबोरेटरी, मेटलर्जिकल, क्या मेटलर्जिकल लेबोरेटरी, ये है हमारी जमशेदपुर में। फिर एट्थ है हमारा भाभा, बाबा नहीं है, Bhabha atomic research, Bhabha atomic research centre कहाँ पर है हमारा ये? त्रम्बो, क्या ट्रम्बो, ट्रॉम्बे, क्या है Trombay, T R O M B A Y, क्या है ये? भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर जो हमारा है ये है हमारा ट्रॉम्बे में। फिर नाइन्थ है हमारा Indian institute of tropical meteorology, ये इंस्टीट्यूट होता है, इंस्टीट्यूट नहीं होता है, ठीक है। इंस्टीट्यूट जब भी यू से पहले टी आए तो उसकी टा की आवाज़ हटके चा हो जाती है, ठीक है। एटीट्यूड, लेटीट्यूड होता है, ना कि ट्यूड होता है। एटीट्यूड जो बोलते हैं वो गलत वर्ड है, एटीट्यूड होता है। ऐसे हमारा लेटीट्यूड जो होता है वो लेटीट्यूड होता है, ठीक है। ऐसे हमारा जो इंस्टीट्यूट है ये institute, Indian institute of tropical meteorology, ये हमारा पुणे में मौजूद है, पुणे, ठीक है, पुणे। प्यून लिखा है मगर पुणे पढ़ते हैं इसे, आप सब सोचें कि P U N E peon हो गया, नहीं, पुणे पढ़ते हैं इसे। टेंथ है हमारा सेंट्रल साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स ऑर्गेनाइजेशन, ये है हमारा चंडीगढ़। फिर हमारा इलेवेंथ है सेंट्रल फ्यूल रिसर्च इंस्टीट्यूशन, ये है हमारा नागपुर। फिर ट्वेल्थ है हमारा central electrochemical research institute Karaikudi, क्या है? कराईकुड़ी। उसके बाद थर्टींथ है central building research institute Roorkee, Roorkee आपने जगह सुनी होगी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है central arid zone research institute Jodhpur. फिर next fifteen all India institute of speech and hearing Mysore, M Y S double O R Mysore. Sixteen है नेशनल केमिकल लेबोरेटरी, जो नेशनल केमिकल लेबोरेटरी है वो कहाँ पर मौजूद है? ये भी पुणे में ही मौजूद है, ठीक है। ये आपको सिंपल सा है, इसमें कुछ समझाने का तो है नहीं, बस आपको बताना था नाम पढ़ के कि कौन सी इंस्टीट्यूट कहाँ पर मौजूद है, कौन सा हमारा जो ये रिसर्च सेंटर्स हैं किस जगह पर मौजूद है। चलिए नेक्स्ट पेज, तो यहाँ पर हमारा 48 तक कंप्लीट हो गया। पार्ट कहाँ से स्टार्ट हुआ था हमारा? पार्ट नंबर हमारा 11 स्टार्ट हुआ था चैप्टर 45 से। 45 एक चैप्टर हुआ, फिर दूसरा चैप्टर 46, तीसरा चैप्टर हमारा 47, ठीक है 47, चौथा चैप्टर Part 11 का 48 चैप्टर, ठीक है, चैप्टर नंबर 48। अब यहाँ पर क्या हुआ बच्चों, ये हमारा सिलेबस कंप्लीट हो गया। तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे, P A two course completed, इस जगह आप मेंशन कर दीजिए, ठीक है, आप अपनी बुक में भी कि P A two course completed, सही अपने को इसमें बुक में लिख लेंगे, मेंशन कर देंगे कि P A two course completed. अब इसके कंटेंट पे आइए, जल्दी से सिलेबस पर आइए।
अब यहाँ पर आइए और देखिए हमारा लास्ट टाइम जो हम आपको बताने जा रहे हैं, चैप्टर नंबर 33 से लेकर चैप्टर नंबर 48 तक, ये आपके किस में आ रहा है, पी ए टू में आ रहा है, जिसमें चैप्टर नंबर 33 से 36 पार्ट 8 में पढ़ाया हमने, यानी चार चैप्टर। फिर चार चैप्टर हमने 37 से 40 तक ये पार्ट 9 में पढ़ाया। फिर उसके बाद चार चैप्टर हमने 41 से 44 पार्ट 10 में पढ़ाया। उसके बाद चार चैप्टर यानी 45 से 48 तक ये पार्ट नंबर 11 में पढ़ाया, जो कि आज हमारा हमने कंप्लीट किया है। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया, इस पर भी आप टिक कर दिए, ठीक है। तो हमारे चारों चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं, चारों चैप्टर हमारे ऑलरेडी पूरे कंप्लीट हो चुके हैं, तीन हमने पहले कर दिए थे। जो हमारे अब पी ए टू का जो सिलेबस है वो लास्ट टाइम आप देख लीजिए, चैप्टर नंबर 33 से चैप्टर नंबर 48 तक, फोर एट फोर, यहाँ पर फिर फोर फोर फोर, यानी चार चार चैप्टर, यानी टोटल सोलह चैप्टर हैं आपके, ठीक है। इसमें अगर हम कम करते तो आपके ये फिर एनुअल में ज़्यादा हो जाते, इसलिए हमने इसमें आधे कर दिए हैं, जिससे आपके एनुअल में ज़्यादा कोर्स ना रहे। तो यहाँ पर आपका सिलेबस कंप्लीट हो गया है। जितना हमने अभी तक पढ़ाया है वो आपको अच्छे से कॉपी बुक में कर लेना है और इसे मार्क जितना भी हमने जैसे भी मार्क करा है ये कर लीजिएगा, ठीक है। Part number wise part number mention कर दिएगा। अब नेक्स्ट टाइम हम नेक्स्ट इसके जो हाँ एनुअल का होगा वो पढ़ेंगे। So thank you very much. आपका पी ए टू का सिलेबस कंप्लीट हो गया है। अस्सलाम वालेकुम।